नमस्कार, मैं डॉक्टर संजय जैन, साइक्याटरिस्ट, जैन नियूरो साइक्याटरिक अंडी एडिक्शन क्लिनिक जैपुर में एजे कंसल्टेंट साइक्याटरिस्ट काम करता हूँ आज हम नीन्द के विशे में बात करेंगे नीन्द हमारे जीवन का एक बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है हम अपनी लाइफ का करीब वन थर्ड हिस्सा नीन्द में गुजारते हैं यूजुली एक इनसान को करीब 7-8 गंटे की नीन्द की आउशक्ता होती है लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो 6 गंटे से कम नीन्द लेकर आराम से अपना जीवन निकाल पाते हैं जबकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो 9-10 गंटे की नीन्द लिये विना उनका काम नहीं चलता है नीन्द हमारे जीवन का एक बहुत important पार्ट है अगर कोई इनसान एक दिन भी properly नीन्द नहीं ले पाता है तो next day वो ठका ठका महसूस करता है चिड़ चिड़ा रहता है उसका काम में मन नहीं लगता है और सारे दिन उसका दिमाग उसका सरदर्द करता रहता है और उसकी कुल मिलाके productivity काफी कम हो जाती है नीन्द बहुत जरूरी है क्योंकि यह हमारी physical as well as mental health दोनों के लिए बहुत आवशक है बहुत सारी mental illnesses होती है उसमें नीन्द की समश्या एक बहुती प्रमुक समश्या होती है जबकि अगर लंबे समय तक किसी को proper नीन्द नहीं आती है तो उसको physical problems like blood pressure, heart की problems और diabetes होने का खत्रा भी रहता है नीन्द हमारे जीवन में इतना important क्यों है? दिन भर हमारा शरीर और दिमाग काम करता रहता है नीन्द के दोरान हमारे शरीर और दिमाग में जो दिन भर में तूट-फूट हुई है उसकी मरमत होती है इसलिए बहुत important है नीन्द की समश्या आजकल एक बहुती आम समश्या हो गई है हमारे पास बहुत से मरीज आते हैं जिनकी प्रमुक समश्या नीन्द नहीं आना है कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो अगर दो-तीन दिन भी उनको प्रोपर ले नीन नहीं आती है तो वो हमारे पास आते हैं कि डॉक साभ हमें नीन नहीं आ दिये प्लीज कुछ कीजिए दवाई लेना अपने आप में एक बहुत अच्छा सोलुशन नहीं है अगर आप temporary नीन्द की दवा लेते हैं तो उसके फिर भी कोई नुकसान नहीं है लेकिन अगर लंबे समय तक नीन्द की कोई दवा लेता है तो वो उस दवा का आदी हो जाता है उसका काम बिना नीन्द की दवा लिये नहीं चल पाता है और कुछ समय बाद नीन्द की दवा की डोजेज भी इंक्रीज करनी पड़ती है तब ही उसको प्रोपर्ली नीन्द आती है आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा अगर आप उनको रेगुलर्ली प्रोपर्ली फोलो करें तो आपकी नीन्द की समश्या का समधान हो सकता है और हो सकता है कि आपको नीन्द की दवाईयों की जरूत नहीं पड़े या फिर आप लंबे समय से नीन्द की दवाई खा रहे हैं तो वो बंद हो जाएं ध्यान से सुनियेगा पहला आप अपने बेड पे तभी जाएं जब आपको नीन्द आ रही हो ऐसा बिलकुल नहीं करें कि आप इस्तर पे जाके लेट गए हैं और नीन्द आने का वेट कर रहे हैं ये एक बहुत ही कॉमन चीज है जो लोग करते हैं दूसरा अपने बेड को सिर्फ सोने के लिए ही यूज में ले बहुत लोगों के आदत होती है कि वो बेड पे बेड के ही टीवी देखते हैं वहां पे मोबाइल यूज करते रहते हैं चेटिंग करते हैं या फिर खाना भी वहीं पे खाते हैं ऐसा बिल्कुल ना करें सोने और उठने का समय फिक्स रखें इस्पेशली उठने का समय अगर आप इस्तर पे चले जाते हैं थोड़े देर बाद में भी अगर आपको लगता है कि आपको नींद नहीं आ रही है तो वहां लेटे नहीं रहें वहां से उठें, रूम से बाहर आएं और कुछ पढ़ने लग जाएं और जब दुबारा आपको लगे कि आपको नींद आ रही हैं तब ही आप वापसे बेड पे जाएं दिन में सोने की आदत बंद करें बहुत साए लोग हैं जो दिन में सोते हैं वो बिल्कुल बंद करें कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बोलते हैं कि दिन में सोय बिना उनका काम बिल्कुल नहीं चलता है तो एसे लोग कम से कम सोने की कोशिश करें उसको हम पावर नेप बोलते हैं अगर आप 10-15 मिनट या जायस यादा आदा गंटा इससे जादा ना सोए तो आपकी रात की मीद काफी अच्छी हो पाएगी अगर आप सोने के लिए बेड़ पे चले गए हैं उसके बाद आपके मन में काफी विचार चल रहे हैं कुछ चिंतायें चल रही हैं, कुछ प्लानिंग्स चल रही हैं कल कैसा होगा उसके बारे में विचार चल रहे हैं तो आप एक काम कीजिए, एक पेपर लीजिए और वो अपने विचारों को आप लाइन से नोट कर लीजिए सोने से एक घंटा पहले आप अपना टेवी, मुबाइल बिल्कुल बंद कर दे आपका रूम जहां आप सोते हो डार्क रखे, कूल रखे, कमफर्टेबल रखे और वो बिल्कुल शान्त होना जाए है शाम को चार बज़े बाद आप चाय या कौफी का सेवन ना करे डिनर आप बिल्कुल हेवी ना ले, लाइट खाना खाईए और खाना खाने के बाद करीब दो से तीन गंटे तक सोने की कोशिश ना करे आप जगे रहिए सोने के लिए स्मॉकिंग या एल्कॉहल का यूज बिल्कुल ना करे अगर आप इन सब टिप्स का रिगुलर्ली और प्रॉपर्ली फोलो करे तो आपके नीद की समश्या बिल्कुल ठीक हो सकती है